नमस्कार दोस्तों मैं हूं मनुश कौन रुकता आप देखने में चनल को इसका नाम है रेग्लों क्लास्स फॉर अकाउंट सामने दिखती है आपको इंकम टेक्स की बुक और स्टी मुलोतरा की बुक है यह 62 एडिशन साइटमर भवन पॉब्लिकेशन से और चैप्टर चल रहा है इंकम फ्रॉम सेलरी आपने थियो वाली वीडियो देख चुके होंगे जितनी वी आपको देखने थी जितनी वी बताने थी सब्सक्राइब थोड़ी बहुत रहेगी है तो कोशन करातने के साथ साथ में कराता रहूंगा और कोशन नमबर वन चलेगा तो बारा से देख लीजिए थोड़ा से स्टेंट का एंगल बढ़ाना पड़ेगा तो आपको यह देखने को मिल रहा होगा कि रेंट फ्री हाउस के लिए हम कौन कौन सी चीज़ एड करते हैं सेलरी डीपी डीए टीपी हमेशे जुड़ता है डीए एस पर टमसर इंप्लॉ सेलरी डीपी डीए और कमिशनल सेल तो कह सकते हैं हाउस रेंट अलाउंसे सेम कंडिशन रहती है रेंट फ्री हाउस के लिए यहां पर कैश अलाउंसे एड हो जाता है और अगर बात किये जाए कि आप टेक्सेवल हरे लिकालने के लिए आप क्या कैशिभी करेंगे तीन होगा इसके अंदर 50% या 40% दिल्ली मुंबई कोलगता चेनने के लिए 50% सेलरी का और बाकी जब सब यह किसाब से 40% आएगा तीनों चीज हम लिखतेंगे तीनों मैंसे जो भी कम होगा वह एक्जैम्ट हो जाएगा और टेक्सेबल लिकालने फॉर्मॉला होगा एचारे रि पर फिर अपको समझेबते हैं फिर लिखाएंगे ठीक है तो सबस्ट्स्ट्राइब केजिए पार रहा होगा रां से आप दिखरा होगा तो इसमें पढ़के दिखाते हैं क्या कि लिखा रहे वे मिस्टर-एक्स इज एंप्लॉयृड इने कंपनी ऐड पंद्रह हजार पर मन कि सेलरी पे एंप्लॉइड है यह इस अमेंबर ऑफ रिकॉगनाइज प्रोविड़न फंड रिकॉगनाइज प्रोविड़न फंड के मेंबर है और जो यह निनका खुओद का और उनकी एंप्लॉइर का कौंटिबिशन हो फीन होंता है 15% वाता उसकी सेलरी का 15% एंप्लॉइर भी दिरा एं उम्प्लॉइ भी दिरा है तो आपको पता है इस करिप्लिशन की यह LenWay 12% से जितना भी उपर होगा taxable होता है during the year he was given credit given credit of 12,000 as interest on the provident fund balance कितना दिरखा है एक लाग एक लाग पर interest कितना मिला हमें 12,000 तो आप देख सकते हैं कि 12% से मिला है interest के लिए 69% की rate decide है से उपर जितना भी interest मिलता है वो सब taxable salary में जुड़ा जाता है calculate the taxable amount of annual accretion to be included in his income under the head salary तो annual accretion लिकालना है ठीक है तो इसे करके दिखाते हैं आप इसका screenshot ले लो फिर करते हैं जल्दी वीडियो आने कोश्च करेंगे जल्दी ही जल्दी हो जाए आपसे उतना करेंगे कोशिश तो solution करते हैं पहले question का first question का तो income from salary के start हो गया है बहुत दिल से आपको इन्तियार था लेकिन आप थिवरी complete हो चुके तो कराते हैं सबसे पहले लिखते हैं यहां पर computation कि ओफ टेक्सेवल कि अमाउंट कि ओफ एन्वल कि एक्रेशन ठीक है एडबल सी आर इ कि टी आई ओएंट कि ओफ और दी कि असेस्मेंट कि एर कि दो हजार इकेस बाइस ठीक है तो उम्मीद करता हूं आप दिख रहा हुआ थोड़ा थोड़ा ठीक सबसे पहले हम यहां पर देखते हैं कि इनकी सेलरी किती थी पंद्रहाजार पर कि पीडिया नहीं है कमिशनल सेल नहीं है पूरे कोशन हमने पढ़ लिए तो एन्वल सेलरी हम लिख लेते हैं एन्वल सेलरी हमारी बैठती है पंद्रह हजार इंटू बारा एक लाख असी हजार ठीक है यह आ चुका है अब जो हम लाइन यूज़ करते हैं कि एन्वल एक्रेशन लिकानने के लिए जो हम यूज़ करते हैं बुक में तो अलग हो सकती है तो लिख सेते हैं एंप्लॉयर कॉंट्रिविशन तो आर्पीएफ है इन एक्सिरक queste के उफ्वट्य परसजन थी और सेलरी इसनित अब यह देखो आप यहाँ पर मैंना लिखा है एंप्लॉयर कॉंट्र акиप एफ लग आप पर सेलरी यहां पर कॉंट्रीशन जो हो रहा है 15 परसंट यह नहीं 12 से ज्यादा तीन परसेंट सेलरी समय सिर्फ डेड़ लाक मान जा सकती है क्योंकि इसमें ना तो डीपी एड हुआ है ना कमिशन सेल कोगी है नहीं है नहीं हमारे पास तो यहां पर लिखेंगे एक लाग श् में इंट्रस्ट और पीएफ इन एकसेस अफ नाइन पर्स नाइन पॉइंट फॉइप परसेंट ठीक है तो मैं पता है आपको पता है कि एक लाग के प्रफंड बैलेस पे पारह जार इंट्रस मिला ठीक है तो इसकी एक साइड में परसेंटें लिका लो 12,000 इंटू हंटेड अपॉन एक लाग है तो बारा परसेंट इस मिला कि साड़ेनों परसेंट माफ होता है तो कितना एकसेस हुआ तो हम कह सकते हैं कि एक लाग का जो फंड बैलेंस था उसका से 2.5 परसेंट ही हमारा क्या है एक्स्ट्रा है ठीक है एक्स्ट्रा हुआ पच्चिस सो रुपए पर इस पर सॉल करेंगे तो पच्चिस हो जाएगा कोई दिक्कत तो नहीं ठीक है तो इस तरीके से एन्वल एक्रेशन हो जाएगा सेवंटी नाइन हंड़ ठीक है एन्वल एक्रेशन जो सेलरी में एड होगा और यह टेक्सिबल पार्ट वाला है तो टेक्सिबल भी भी आपने है तो कोई दिकत तो नहीं है वैसे यह पॉइंट आपको बड़े कोशन में मिल सकता है तो इससे देहान से कलेजिए जो दिकत है कमेंट में कोशन करके बताना तो आपको सॉल किया जाएगा उसको पॉइं नोटिक्सिटिकेशन बैल को क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं में पास जन्हों ने शनक्राइब कर रखा है नोटिकेशन बैल उन नहीं करके है और प्लस कई बच्चें तो यह बड़ा दो पच्चे सारे टार्गेट पूरा करना है तो बाई बाई इस वीडियो में इ बेल देल ली वीडियो आते रहेंगे